हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे ब्लैक रोज इंडस्ट्री के क्वार्टर फोर रिजल्ट के बारे में। एंड यहाँ पर कंपनी ने रिजल्ट के साथ में आप सभी को बढ़िया डिविडेंड देने का भी डिसाइड किया है, वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जो ब्लैक रोज इंडस्ट्री के रिजल्ट है वो काफ़ी कुछ आप सभी को यहाँ पर प्रेजेंट करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि अब तक जो आप सभी ने देखा कि ब्लैक रोज इंडस्ट्री के शेयर में हम सभी ने प्रेशर को यहाँ पर ऑब्जर्व किया, क्योंकि इन्फ्लेशन का भी इम्पैक्ट हुआ है कंपनी पर और इसके जो नेट प्रॉफिट वगैरह डाउन जा रहे थे तो उसका इम्पैक्ट हमने स्टॉक प्राइस पर भी देखा। तो अभी ये जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट है वो कंपनी के लिए कितने अच्छे हैं और कंपनी को आगे यहाँ पर इम्प्रूवमेंट में लेकर आएंगे या नहीं, उसके बारे में यहाँ पर हम देखने वाले हैं। पॉइंट टू पॉइंट देखना, क्योंकि कंपनी ने जो यहाँ पर रिजल्ट प्रेजेंट किए ब्लैक रोज इंडस्ट्री ने अपने क्वार्टर फोर के उसके अंदर यहाँ पर कंपनी स्टैंडअलोन एंड कंसोलिडेटेड ये दोनों टाइप से रिजल्ट बता रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में हो तो। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो ब्लैक रोज इंडस्ट्री के जो यहाँ पर बोर्ड मीटिंग में से आउटकम निकल कर आए हैं उसके अंदर देखिए कंपनी ने दो टाइप से रिजल्ट प्रेजेंट किए, स्टैंडअलोन एंड कंसोलिडेटेड। उसके बाद में यहाँ पर आपके लिए फाइनल डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया और वो डिविडेंड देखिए कितना है तो 0.55 पैसे का, मीन्स यहाँ पर 55% दिया गया है आप सभी को डिविडेंड। जैसे कि क्वांटिटी जितनी ज़्यादा उतना अच्छा आपको डिविडेंड यहाँ पर उसके मल्टीप्लाई में मिल जाता है। अभी चलिए बात करते हैं कंपनी के रिजल्ट के बारे में। तो पहले यहाँ पर हम ब्लैक रोज इंडस्ट्री के स्टैंडअलोन रिजल्ट देखेंगे। सभी फिगर्स इन लैक्स में हैं। एंड दोस्तों आप यहाँ पर एक भी पॉइंट को देखकर ही यहाँ पर अपने डिसीजन को क्लियरली लेना, ऐसा ना हो कि आप यहाँ पर एक पॉइंट देखकर समझ गए और आपने कंसोलिडेटेड वाले जो रिजल्ट है उसको नहीं देखा या आपने सिर्फ स्टैंडर्ड के रिजल्ट को देखा, ऐसा नहीं। मैं कहूँगा एक एक पॉइंट को देखना ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी भी आधा अधूरा नॉलेज आप सभी के लिए डेंजरस रहेगा। आप अगर देखेंगे यहाँ पर ब्लैक रोज इंडस्ट्री का जो टोटल रेवेन्यू जनरेट हुआ है, यानी कि इनकम भी आप उसे कह सकते हैं। तो अभी देखिए कितना शानदार कंपनी ने परफॉर्म किया या नहीं, उसको हम देखकर ही समझ लेते हैं। तो पिछले साल थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 में ब्लैक रोज इंडस्ट्री कमा रही थी 8,736 लैक्स का जो नेट इनकम वो घटकर 7,812 लैक्स का हो गया। मीन्स कंपनी का जो इनकम है हमें ईयरली बेसिस पर डाउन जाते हुए नजर आया है। बट दोस्तों अभी क्वार्टरली देखना जरूरी है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 और थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 ये क्वार्टरली बेसिस पर तो 7,958 लाख से जो यहाँ पर इनकम था वो घटकर 7,812 हो गया। यानी क्वार्टरली एंड ईयरली बेसिस पर कंपनी के जो यहाँ पर आप देखेंगे इनकम के अंदर जो हमें कोई भी बड़ी इंप्रूवमेंट नहीं दिखाई दी। ऐसा नहीं है कि इनकम में इंप्रूवमेंट नहीं बोले तो प्रॉफिट जनरेट नहीं हुआ, ऐसा नहीं होता है। अभी चलिए बात करते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस वगैरह डिडक्ट होने के बाद net profit for the ordinary activities after the tax. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, या टोटल कंप्रेसिव इनकम भी देखेंगे तो उससे भी आप यहाँ पर नॉलेज ले पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर ब्लैक रोज इंडस्ट्री ने पिछले साल कमाया था कितना, तो 501 लैक्स का जो नेट प्रॉफिट वो घटकर हो गया है इस साल 160 ओनली। यानी कि ईयरली बेसिस पर ब्लैक रोज इंडस्ट्री का नेट प्रॉफिट बहुत ज़्यादा तेज़ी से गिरावट में देखने को मिला है, यानी इम्प्रूवमेंट नहीं हुई है, घट चुका है। अभी यहाँ पर ये तो ईयरली बेसिस की बात हो गई, बट क्वार्टरली देखेंगे तो सभी के होश उड़ा दिए। कंपनी यहाँ पर सिर्फ 25 लैक्स का जो यहाँ पर जनरेट कर रही थी नेट यहाँ पर प्रॉफिट राउंड फिगरली वो बढ़कर हो गया है 160 लैक्स का। यानी ब्लैक रोज इंडस्ट्री का नेट प्रॉफिट क्वार्टरली बेसिस पर quarter third and quarter fourth में बढ़ चुका है, यहाँ पर ईयरली बेसिस पर नहीं बढ़ा। अब अगर आप अर्निंग पर शेयर को भी देखेंगे तो इसमें भी आपको यही नज़र आएगा कि कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है वो आप सभी ने ऑब्जर्व करने के बाद बहुत इजीली आपको समझ में आ जाएगा। देखिए ईयरली बेसिस पर क्या था 0.98, वो हो गया है 0.31, ये घट चुका है। एंड यहाँ पर आप चाहे तो क्वार्टरली देखिए 0.05 से 0.31 हो गया है। तो ये हो गया देखिए कंपनी के स्टैंडर्ड रिजल्ट। अब बात करेंगे कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में भी। तो ये देखिए अभी कंसोलिडेटेड रिजल्ट को भी स्टडी करेंगे यहाँ पर हम। ये भी जो फिगर बताए हैं ब्लैक रोज इंडस्ट्री ने वो सभी इन लैक्स में ही है। और इस कंपनी के अंदर आपको मैं इनकम पहले दिखाना चाहूँगा, यानी कि रेवेन्यू। यहाँ पर उन्होंने रेवेन्यू बोलकर मेंशन किया, ये दोनों चीज़ें एक ही है। तो चलिए देखते हैं पिछले साल कंपनी कितना कमा रही थी। थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 में 13,497 लैक्स का इनकम वो घटकर हो गया 11,196। तो यहाँ पर कंपनी के ईयरली बेसिस पर हमें इनकम के अंदर गिरावट देखने को मिली कंसोलिडेटेड रिजल्ट में। बट एक्चुअली आप देखेंगे तो क्वार्टरली बेसिस पर कुछ अलग नंबर है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 में जो company black rose industry 9,802 lakhs कमा रही थी नेट इनकम, वो बढ़कर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में यानी क्वार्टर फोर में 11,190 सिक्स जो यहाँ पर कमा रही कंपनी देखिए लैक्स में नेट इनकम, यानी इनकम आप बढ़े बढ़ते हुए ही देख सकते हैं 9800 से डायरेक्टली यहाँ पर 11,100 राउंड फिगर ले, तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी का इनकम तेज़ी से बढ़ा है कंसोलिडेट रिजल्ट के क्वार्टरली बेसिस पर। अभी यहाँ पर हम प्रॉफिट की बात करें दोस्तों तो प्रॉफिट आप देख सकते हैं कैसे परफॉर्म कर रहा है। सेम जैसे यहाँ पर स्टैंडर्ड में हमने देखा कि क्वार्टरली बेसिस पर इंप्रूवमेंट है, बट ईयरली बेसिस पर कंपनी डाउन जा रही है। पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर थ्री में कंसोलिडेटेड रिजल्ट के अंदर ब्लैक रोज इंडस्ट्री ने कमाया था 27 लैक्स का नेट प्रॉफिट, वो बढ़कर हो गया है थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में 181 लैक्स का। तो ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं, सिंपली आपके आगे मैंने चीज़ें रखी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ईयरली बेसिस पर देखेंगे 572 लाख से घटकर नेट प्रॉफिट हो गया है 181 लैक्स। तो इस तरीके से ब्लैक रोज इंडस्ट्री के रिजल्ट थे। क्वार्टरली बेसिस पर कंपनी ने बढ़िया परफॉर्म किया, बट ईयरली नहीं। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि ब्लैक रोज इंडस्ट्री के जो रिजल्ट अच्छे आए उसका इम्पैक्ट हम सभी ने यहाँ पर स्टॉक के अंदर देखा है। स्टॉक यहाँ पर फ्लैट परफॉर्म कर रहा था, बट सडनली इसके अंदर इतनी तेज़ी आ गई कि देखिए स्टॉक अपर सर्किट में आ गया है। और इसके अंदर ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि कंपनी ने बहुत बड़ी जंप अपने क्वार्टरली बेसिस पर नेट जो यहाँ पर प्रॉफिट में दिखाई है। और इसका मतलब क्या है दोस्तों कि कंपनी अपने पटरी पर आते हुए नजर आ रही है। जो इतने समय से जो कंपनी में आप सभी देख सकते हैं बहुत बड़ा करेक्शन आया था, करीब यहाँ पर 50% के नज़दीक का। तो इतने बड़े करेक्शन के बाद में एक अच्छा एक पॉइंट कंपनी के अंदर दिखाई देना, उसी वजह से तो इस, इस कंपनी में आज हमें अपर सर्किट लगते हुए नजर आया। कोई भी निवेशक रहने दो, जो लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस कंपनी में होंगे उनको तो आउटपुट मिलेंगे, देखिए इसमें तो कोई डाउट नहीं है। सिर्फ रिस्क के साथ रिवार्ड होते हैं मार्केट में, जो रिस्क लेते हैं जितना उनकी कैपेसिटी के हिसाब से वो पैसा कमाते हैं। अभी रिस्क के साथ आपको रिवॉर्ड चाहिए तो ज़रूर आप इसके बारे में सोच सकते हैं। Thank you.